हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम दोस्तों यूपी की मशहूर डिश हरी मटर का निमोना बनाएँगे, जो कि यूपी में बहुत ही मशहूर है और इसका टेस्ट का तो कोई जवाब ही नहीं। दोस्तों, ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बनते हैं और ये बहुत ही जल्द बन जाता है बिना किसी झंझट के दोस्तों, और इसकी टेस्ट का तो कोई जवाब ही नहीं है। तो दोस्तों चलो हम बनाना शुरू करते हैं। तो हमने निमोना बनाने के लिए यहाँ पर आलूओं को इस तरीके से स्लाइस में काट लिया है और छिलका हमने चाकू से निकाल दिया है जो भी निकला हुआ है। साथ ही हमने एक कटोरी यहाँ पर भर कर मटर ले रखा है और हमने मसाले में ले रखा है एक हरी मिर्च, 10 से 12 कलियाँ लहसुन और हरी धनिया के पत्ते। और दोस्तों यहाँ पर हमने एक टुकड़ा अदरक भी ले रखा है और इसको हम मिक्सर में डालकर इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे दोस्तों। तो इस तरीके से हम मिक्सर जार में सारा धनिया का पत्ता, लहसुन और मिर्ची को डाल देते हैं और इसको हम पीस लेते हैं अच्छे से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मसाला हमारा पीस कर रेडी हो गया है। इसको निकालते हैं एक कटोरी के अंदर और फिर हम इसी मिक्सर जार में हम पीस लेंगे अपना मटर, जो हमने मटर ले रखा है। तो दोस्तों हरी ये धनिया पीसने से मसाले में सब्ज़ी का कलर हरा भरा रहता है और देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हमने मिक्सर को भी धुलकर मसाले के अंदर डाल लिया। अब यहाँ पर हम मटर को पीस लेंगे दोस्तों और इस तरीके से हमने यहाँ एक मुट्ठी मटर छोड़ दिया है। और दोस्तों यहाँ पर हमने मटर को भी अच्छे से पीस लिया है। ये देखिए दोस्तों थोड़ा दरदरा सा भी है। और अब हम चलते हैं अपने गैस की तरफ। तो गैस पर हमने रख दिया कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे दोस्तों सरसों का तेल। आप जो भी तेल खाने में यूज करते हैं उस तेल का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में दोस्तों ये बहुत ही अच्छा बनता है। तो अब यहाँ पर हम आलू को डालकर फ्राई कर लेंगे। सबसे पहले दोस्तों इसको स्लो फ्राई करना है, यानी कि ट्वेंटी से थर्टी परसेंट सिर्फ इसको फ्राई करना है, इससे ज़्यादा इसे हम फ्राई नहीं करेंगे। तो इस तरीके से हम चलाते रहेंगे। तो दोस्तों ध्यान रखना, जब तेल गर्म हो जाए तभी आलूओं को डालना है, वरना आलू जो है वो कढ़ाई में चिपकने लगेगी यहाँ वहाँ। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हमारी आलू फ्राई हो चुकी है और इसको ऐसे नहीं निकालेंगे दोस्तों, इसको पहले साइड में इस तरीके से कर देंगे ताकि तेल जो है वो नीचे ये निकल जाए और आलूओं में तेल ज़्यादा ना लगा रहे, चिपचिपापन ना रहे। तो दोस्तों ये देख सकते हैं इस तरीके से हम आलूओं को निकालेंगे ऐसे और इस तरीके से हम सारे आलूओं को निकाल लेते हैं दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों हमने सारे आलूओं को निकाल लिया बाहर और यहाँ हमने तेल जो बचा था उसमें डाल दिया और जीरा। और जैसे ही हमारा जीरा चटक जाएगा यहाँ पर हम डाल देंगे एक सूखी लाल मिर्च। तो सूखी लाल मिर्च को इस तरीके से हम हाथ से तोड़ के डाल देंगे दोस्तों और इसको हम जल जाने देते हैं अच्छे से। तो दोस्तों अब यहाँ पर हमने एक बारीक कटा हुआ प्याज ले रखा है। आप चाहें तो प्याज स्किप कर दें, लेकिन मैं प्याज का यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हम अपने प्याज को भी डाल देते हैं। तो साथ ही हमने प्याज को भी डाल दिया। तो दोस्तों प्याज को तब तक पकाना है जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है, तब तक हम प्याज को पकाएँगे। तो दोस्तों हमारी प्याज पक गई। अब इसमें हमने डाल दिया दो स्लाइस में कटे हुए टमाटर को। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी बनाकर डाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर स्लाइस में कटे हुए टमाटर को डाल दिया। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालकर इसको चलाएँगे। अब इसके साथ हम जो धनिया वाला मसाला पीस कर रखे हैं, इसको भी हम यहाँ पर डाल देंगे और इसको हम अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि दोस्तों टमाटर में पहले से ही नमक पड़ा है और मसाला डलते ही इसकी स्किन गलने लगेगी अच्छे से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, अब यहाँ पर हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर हम डालेंगे एक आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, एक आधा छोटी चम्मच यहाँ पर दोस्तों डाल देंगे पिसी हुई लाल मिर्ची पाउडर। बस इसके अलावा हम कोई मसाला अब यहाँ पर नहीं डालने वाले हैं। दोस्तों इसको हम अच्छे से चलाएंगे। मसाले को पकाना बहुत ज़रूरी है। जब हमारा मसाला अच्छे से पका रहेगा तभी हमारी सब्ज़ी टेस्टी बनेगी। तो हमने यहाँ पर ढक दिया। दो मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं दो मिनट के बाद हमारा तेल किस तरीके से मसाले को छोड़ना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम डाल देंगे जो हमने मटर ले रखा था पीस कर। तो इस तरीके से हम सारे मटर को यहाँ पर डाल देते हैं और मटर को अच्छे से चलाते हुए हम भुनेंगे। सबसे पहले सारा मटर हम मिक्सर से निकाल लेते हैं इस तरीके से दोस्तों, और हम मटर को अच्छे से चलाते हुए भुनेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीकों तरीके से हम मटर को चलाते हुए भुनेंगे अच्छे से। तो मटर को भुनना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। जब मटर भुना रहेगा, अच्छे से पका रहेगा, तभी हमारी सब्ज़ी टेस्टी बनेगी। साथ ही हम यहाँ पर एक मुट्ठी जो मटर बचा कर रखे थे उसको भी यहाँ पर हमने डाल दिया है और इसको भी हम अच्छे से चलाकर भून लेते हैं। तो दोस्तों थोड़ा सा पानी मिक्सर में डालकर हम यहाँ पर डाल दे रहे हैं ताकि मटर अच्छे से पक जाए, ये बिल्कुल भी कच्ची ना रहे, जिससे कि कच्चापन महसूस हो। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर हम ढक्कन लगा देते हैं। ढक्कन दो से तीन मिनट तक लगा कर रखेंगे। उसके बाद देखते हैं दोस्तों मीडियम फ्लेम पर हमें इसे पकाना है दोस्तों, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है। आप चाहें तो एकदम धीमा ही गैस कर कर रखें, नहीं तो ये मटर नीचे से दोस्तों जलने लगेगी। तो दोस्तों इस तरीके से हमने चला दिया मटर को और साथ ही हम यहाँ पर अपने फ्राई आलू डाल देंगे दोस्तों, जो हमने पहले से फ्राई करके रखा था। इसको भी हम मसाले में अच्छे से मिला लेते हैं ताकि जो भी ग्रेवी है इस पर अच्छे से लग जाए और इस तरीके से हम चला लेंगे दोस्तों। और इस पर भी हम दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर इसको भी हम भूनेंगे दोस्तों। इसको भी भुनना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम लगा देते हैं दोस्तों ढक्कन और दो मिनट के बाद आपको हम दिखाते हैं। तो दोस्तों ये देखिए दो मिनट हो गया और किस तरीके से तेल बाहर निकल रहा है ये देख सकते हैं दोस्तों। साइड साइड में, बीच बीच में भी कहीं कहीं।
दिख रहा है तेल। और सब्ज़ी भी नीचे से हमारी लगना शुरू हो गई है कढ़ाई के तले में, यानी चिपकना शुरू हो गई है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे पानी। पानी दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैं दो गिलास पानी का यूज़ करूँगी। ये जितना ही पतला इसके ग्रेवी रहता है दोस्तों, उतना ही टेस्टी लगता है। यूपी वालों को तो पता ही होगा ये कितना अच्छा लगता है और कैसे बनता है। अगर दोस्तों जिनको नहीं पता है तो ये रेसिपी ज़रूर देखकर आप बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी इसकी सब्ज़ी बनती है। बिना झंझट के ना किसी खड़े मसाले का यूज़ करना है, ना किसी और मसाले का। जो दोस्तों घर में रोज़ाना आप मसाला यूज़ करते हैं वही मसाले यहाँ पर यूज़ होने वाले हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, हम यहाँ पर हम ढक्कन लगा देंगे और इसको चार से पाँच मिनट पकने देते हैं। तो चार से पाँच मिनट यहाँ पर हो गया। अब हम आप अरे आलूओं को चेक कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि दोस्तों मसाला और मटर पहले से पके हुए हैं, सिर्फ आलू पकना रह गया है। तो आपको दिखाते हैं दोस्तों, ये देख सकते हैं दोस्तों आलू अभी हमारी अच्छे से पकी नहीं है। आप ये कह सकते हैं कि ये नाइन्टी परसेंट पक गई है, अभी टेन परसेंट इसको पकना बाकी है। तो दोस्तों यहाँ पर फिर से हम ढक्कन लगा देते हैं दो मिनट के लिए और दो मिनट के बाद हम आपको दिखाते हैं हमारी आलू किस तरीके से पक गई है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं तेल कैसे ऊपर आ गया है, सब्जी के कलर कितना अच्छा लग रहा है, हरा हरा सा। तो दोस्तों आप भी एक बार हरी हरी इस तरीके से निमोना ज़रूर बनाइए। दोस्तों इसको यूपी में निमोना कहते हैं और ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। दोस्तों मैं यूपी से ही हूँ, इसलिए मुझे पता है यूपी में कैसे ये सब्ज़ी बनती है। तो ये देखिए दोस्तों हमारी आलू एकदम अच्छे से पक गई है और कितनी आसानी से कट जा रही है। तो दोस्तों बस हमारी सब्ज़ी खाने के लिए रेडी है। इसको निकाल लेते हैं एक सर्विंग बाउल के अंदर। तो दोस्तों आपको हमारी रेसिपी कैसे लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताना। हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी आपको तो लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं ऐसी ही रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।